मैं कभी-कभी ये जो गवरक्षा के नाम पर कुछ लोग अपनी दुकाने खोल करके बैठ गए हैं मुझे इतना गुस्सा आता है गवभक्त अलग है गवसेवक अलग है पुराने जमाने आपने देखा होगा कि बात्सा और राजाओं की लड़ाई होती थे तो बात्सा क्या करते थे अपनी लड़ाई की फोच के आगे गाय रखते थे राजा को ये परिशानी होती थी कि लड़ाई में अगर हम सस्त्रों का वार करेंगे तो गाए मर जाएगी तो पाप लगेगा और इसी उलजन में वो हार जाते थे और वो भी बड़ी चालाके से गाए रखते हैं मैंने देखा है कि कुछ लोग जो पूरी रात एंटी सोचल एक्टिविटी करते हैं कुछ लोग लेकिन दिन में गवरक्षक का चोला पहन लेते हैं मैं राज्य सरकारों को अनुरोत करता हूँ कि ऐसे जो स्वयम से भी निकले हैं अपने आपको बड़ा गवरक्षक मानते हैं उनका जारा डोजियर तियार करो 70-80% ऐसे निकलेंगे जो ऐसे गवरक धंदे करते हैं जो समास्विकार नहीं करता हैं लेकिन अपनी उस बड़ाईयों को उसे बच दे के लिए यह गवरक्षक का चोला पहन करके निकलते हैं और सचमुझ में सचमुझ में वह गव सिवक है तो मैं उनसे आगरा करता हूँ कि काम कीजिए सबसे जादा गाएं कतल के कारण मरती नहीं है प्लास्टिक खाने से मरती है आपको जानकर गहराणी होगी जी गाएं कूड़े कच्ड़ में प्लास्टिक खा जाती है और उसका प्रणाम होता है कि गाएं मर जाती है प्लास्टिक खाने से जाती है